अगर हमें किसी रो को सेलेक्ट करना है तो उस पर क्लिक करना है शिप्ट स्पेस बस पूरा रो सेलेक्ट हो गया हमारा अगर हमें किसी कॉलम को सेलेक्ट करना है तो जिस भी कॉलम को करना है उस कॉलम पर रखना है कंट्रोल स्पेस पूरा कॉलम सेलेक्ट हो गया है